करनाल के सदर्थाने में तैनाथ सब इंस्पेक्टर को 10,000 उर्पे की रिश्वत मांगने के आरोप में गिरफतार कर लिया गया है आईजी भारती अरोडा ने फोन रिकोर्डिंग सुनकर केस दर्ज करने के निर्देश दिये थे गाव स्टोंडी निवासी नरेंदर कुमार ने शिकायत दी थी कि उसके साथ 26 नवंबर 2018 को 56 लोगों ने मारपिट की थी पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज कर लिया था लेकिन गिरफतार नहीं कर रही थी मामले की जाच कर रहे S.I. सुरेश कुमार ने आरोपियों को गिरफतार करने के लिए उससे 10,000 रुपे की रिश्वत मांगी उसने S.I. के साथ रिश्वत को लेकर हुई बातचीत को मुबाइल फोन में रिकॉर्ड कर लिया यह ओडियो आईजी भारती अरोडा को सुनाया गया इसके बाद आईजी ने S.I. के खिलाफ कारेवाही के आदेश दिये इसके कुछ ही घंटे के बाद पुलिस ने ना केवल आरोपित पर थाना सिविल लाइन में केस दर्च कर लिया बलकि उसे किरफतार भी कर लिया आईजी भारती अरोडा ने कहा कि यह गंभीर मामला है फिलाल पुलिस करमचारी को कोट में पेश कर न्याइक हिरासत में भेज दिया गया है आईजी भारती अरोडा ने रेंज के सभी पुलिस अधिकारियों और करमचारियों को संदेश भी दिया है कि अगर कोई पुलिस करमी आम जिनता को परिशान करके उनसे रिश्वत मांगेगा या काम में लापरवाही बढ़तेगा तो उसके खिलाफ सक्त कारेवाही की जाएगी रिश्वत लेपते नहीं एक डिमांड की थी उसे केवल डिमांड पे ही सेक्शन साथ पीसी एक्ट में कल अरेश्ट किया है और जो कोई आगे करेगा उसके साथ भी कारवाई की जाएगी क्या नाम साथ है यहसा ही सुरेश आग जे बीटी बैंक्वेट्स एंटरप्राइज ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बैल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्स्क्राइब करें हैंने वाली